हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका PLC learning point पर। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे mitsubishi PLC के FX2NC मॉडल के बारे में, ठीक है ना। देखिए FX2NC 16 MRDS, MR का मतलब होता है रिले बेस। ये जो FX2N हमने जो पिछले वीडियो में देखा था वो देखा था FX2N PLC के बारे में। इसके पीछे जो ये C लगा हुआ है, इस C का मतलब होता है यहाँ पर एक कनेक्टर केबल होती है, एक रिबन केबल होती है, तो उसके थ्रू ये कनेक्ट हो जाते हैं, ठीक है ना। अब ये जो 16 MRDS है, इसमें 16 maximum number of input and output है। 24 वोल्ट DC पर ये ऑपरेट होता है। इसका जो इनपुट होता है वो होता है 24 वोल्ट DC सिंक सोर्स, और ये रिले टाइप आउटपुट देता है, ठीक है ना। अब इसमें एक नोटिस करने वाली बात ये है कि FX2NC सीरीज़ में एक ही PLC है जो कि रिले टाइप है, और बाकी सारे PLC transistor source type output देते हैं। FX2NC 16 MTDSS power supply 24 volt DC की ज़रूरत होती है। 16 total number of input and output होते हैं, 8 इनपुट और 8 आउटपुट होते हैं। यदि इनपुट टाइप मतलब इसको किस तरह से इनपुट दिया जाएगा, कौन सा सेंसर लगाया जाए, तो इसमें 24 वोल्ट DC सिंक सोर्स दोनों टाइप के सेंसर हम यूज़ कर सकते हैं। और ट्रांजिस्टर सोर्स टाइप ये आउटपुट देता है, पावर कंज्यूम करता है ये 6 वाट का, जिसका वेट है वो होता है 200 ग्राम। ये बहुत ज़्यादा कॉम्पैक्ट होते हैं। ये PLC भी 24 वोल्ट DC पर ऑपरेट होता है। इसके इनपुट सप्लाई की बात करें तो ये 24 वोल्ट DC sink source input पर काम करता है और आउटपुट ये ट्रांजिस्टर सोर्स टाइप का देता है। ये दिखने में इस तरह का दिखाई देता है, ठीक है ना। FX2NC 32 MT, ठीक है ना। अब ये देखिए इसमें एक तरफ से इनपुट है और एक तरफ से आउटपुट है। अब यहाँ पर आप देखोगे तो 16 इनपुट और 16 आउटपुट है, ठीक है ना। इसमें एक तरफ से इनपुट की केबल लग जाती है और दूसरी तरफ लगती है आउटपुट की केबल। अगला PLC FX2NC 64 MTDSS, ये PLC इस तरह से दिखाई देता है। यहाँ पर देखिए ये सिर्फ एक सिंगल मॉडल दिखाई दे रहा है। यदि इसके बाद एक PLC और जोड़ देते हैं तो वो 64 MTDSS बन जाता है, ठीक है। तो ये इस तरह से देखो आ, इसमें 32 इनपुट और 32 आउटपुट होंगे। यहाँ पर देखिए 32 input 32 output, 24 volt DC sink source input, transistor source type इसका आउटपुट होता है। इसी तरह से FX2NC 96 MTDSS एक PLC होता है। इसमें भी इस तरह के 32 MT के टोटल 3 पार्टीशन लगे होते हैं। यहाँ पर देखिए 1 2 एंड 3, तो टोटल इसमें 48 इनपुट एंड 48 आउटपुट होते हैं। इसको 24 volt DC sink source input voltage की ज़रूरत होती है। ट्रांजिस्टर सोर्स टाइप इसका आउटपुट होता है। पावर कंज्यूम करता है ये 14 वाट का, ठीक है ना। वेट इसका 450 ग्राम होता है और डायमेंशन इसकी इतनी होती है। अब देख लेते हैं इसके कुछ स्पेशल फीचर्स के बारे में। स्पेशल फीचर्स में वेरी कॉम्पैक्ट डायमेंशन, इसकी डायमेंशन काफ़ी कॉम्पैक्ट हो जाती है क्योंकि कनेक्टर के थ्रू इस पर इनपुट और आउटपुट कनेक्ट होते हैं, ठीक है ना।
Standard programming unit interface, LED for indicating the input and output status. यहाँ पर इसमें इनपुट का स्टेटस दिखाने के लिए एलईडीज दी होती है और आउटपुट का स्टेटस दिखाने के लिए इस तरफ इसमें एलईडी दी हुई होती है। Removable terminal blocks, screw terminals for the relay output type. ये वाला जो इसमें PLC है इसमें स्क्रू टर्मिनल है और बाकी सब में रिमूवेबल टर्मिनल है, ठीक है ना। और ribbon cable connector for the transistor output type for the system cabling. तो जितने भी इनपुट की वायरिंग या आउटपुट की वायरिंग होती है वो टर्मिनल तक आती है और टर्मिनल से PLC तक दो सिर्फ केबल आती है, ठीक है। तो पैनल के अंदर जो वायरिंग होती है वो ज़्यादा फैली हुई नहीं लगती है, एक दो केबल के सहारे सारे इनपुट एंड आउटपुट के वायर आ जाते हैं। Adapter modules and system cabling set available for unit with ribbon cable connectors, ठीक है। तो रिबन केबल कनेक्टर्स के साथ में सारा सेट अवेलेबल होता है और इस PLC के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। सबसे ब-, सबसे पहला फ़ायदा तो ये होता है कि ये एक बहुत कॉम्पैक्ट डिज़ाइन होता है और इसमें इनपुट और आउटपुट के लिए केबलिंग दी हुई होती है। ये PLC 16, 32, 64 और 96 इनपुट और आउटपुट में हमें मिल जाता है। सो दोस्तों, ये था एक छोटा सा video F X two N C P L C के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में हम मित्सुबिशी की किसी और PLC के बारे में देखेंगे। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।